जो पहला मावला क्लासेस ने जामिया असलामिया पेपर पैटर्न के बारे में इन्फॉर्मेशन दी है थोड़ी सी वहाँ पर गरवड हो गई है उसकी मैं पूरे स्पॉंसिटी लेता हूँ जो इन्फॉर्मेशन वहाँ पे दी गई है वो लास्ट से लास्ट यर्स के पेपर पैटर्न के कॉर्डिंग दी गई थी उस वीडियो को अपलोड करने के बाद बहुत सारे बच्चों ने मैसेस किये कमेंड किये बताया मुझे की पेपर का पैटर्न नया क्या है उससे मुझे एसास हुआ रिलाइस हुआ फिर मैंने सोचा कि कुछ सही से इन्फॉर्मेशन जो नही थी उसको दुबारा से अपलोड किया जाए उन सारे बच्चों को बहुत सारे बलेसिंग्स धेर सारा प्यार जिनोंने बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पर मैसेस किया कमेंड किया बताया इससे मुझे ऐसास हुआ या रिलाइस हुआ कि बहुत सारा अटेस्मेंट हम और आप में है कोई भी इन्फॉर्मेशन अकर मिस होती है किसी भी चैनल पर या मेरे द्वारा तो वहाँ पर बहुत सारे गंदे गंदे कमेंट्स आने लगते हैं कुछ भी बोला जा सकता ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इससे एक अजीब सा एक अजीब सा रिलेशन्स एक बाउंडिंग मुझे मैसूस हुई फील हुई मैं दुबारा कोसिस करूंगा कि इन्फॉर्मेटिव वीडियो को ये बारे में पहले से ही सारी नॉलिज कलेक्ट कर ली जाए इन्फॉर्मेशन क आपको दी जाए चलिए तो जो आपने प्यार और इसने जताया है भरोसा जताया मावला क्लासिस को वो मैं हमेसा अपने साथ रखोंगा और कोसिस करूंगा कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन सही दी जाए आगे बढ़ते हैं नए पेपर पैटरन के साथ बढ़ते हैं 2017-18 की इन्फॉर्मेशन को मैंने कलेक्ट किया है उसी पाहदारित ये वीडियो पूरा होगा आप इसको फाइनल अपना अप्डेशन माने जो पिछली बार का था जो भी या इन्फॉर्मेशन दी जा रही है बताया जारा बार बार की ये नोटिफिकेशन जो फ्यूचर में 2018-19 का है वो नहीं है अभी तक कोई नोटिफिकेशन जामिया ने ऐसा को रिलीज नहीं किया है इस इन्फॉर्मेशन को लास्ट येर की इन्फॉर्मेशन पर आधारित माने और उस तरीके से आप तयारी कर सकते हैं तो पूरा-पूरा आज वीडियो आधारित रहेगा लास्ट ये की इन्फॉर्मेशन पर चली जानते हैं कि पेपर पैटरन पेपर को कितने सेक्शन में डिवाइट किया गया कितने कुशन आते हैं कितने आये थे मैथमाटिक्स में 50 कुशन कंप्यूटर में 20 कुशन रिजिंग में 20 कुशन इंग्लिस में 10 कुशन ये पूरा for one incorrect question अब इसको हम लोग पूरा समझते हैं कि कैसे किया गया यह किस तरीके से divided हो रहा है ठीक, जो student अभी समझ नहीं पाए किलिए लिली negative marking और positive marking समझना बहुत जरूर है किसी भी exam में अगर यहां पर आपको doubt होता है तो आप बहुत बड़ी govern कर सकते हैं तो इसको थोड़ा सा आतना से आराम से समझे हांडेड questions आते हैं अगर आप एक questions सही करते हैं तो उसका weight is एक number है इसका मतलब है कि एक question सही पर एक number आपको मिलेगा अगर आपने question किया अब वो गलत हो गया तो आपका आदा number आपके total से half marks आपके total से cut कर दिया जाएगा अगर आप कोई question attempt नहीं करते हैं तो ना ही आपको number मिलेंगे और ना ही cutेंगे यह marking scheme यहाँ पर जामिया में apply हो रही है अलग-अलग exam में अलग-अलग marking scheme हो सकती है तो आपको कभी भी कोई exam देते हैं तो marking scheme ज़रूर जान ले कहने का मतलब correct questions पर कितने number मिल रहे हैं और incorrect पर कितने मिल रहे हैं यहाँ पर हमने ratio दिखाया है correct versus incorrect one ratio half कहने का मतलब हम उपर explain कर चुके थे तो आप वही बात को दुबारा एक बार sort में लिख दी गई है जिसे कि आपको हमेसा याद रहे है cut off जब भी decide किया जाता है यह कोई official नहीं है यह हमारे experience पर depend करता है कि हमने कितने exam की analysis की है और exam में last year की exam में कहाँ पर बच्चे कितना करके आते हैं इन सारी analysis का basis होता है कहीं official sites और कोई कहीं पर भी claim नहीं किया जाता है तो जो cut off मैं यहां बताने वाला हूँ यह मेरा खुद का analysis है student से पूछा है student के touch में रहें exam में आयों student से discuss किया है उसी पर basis आपको information दे रहें तो यह हमारी खुद की experience पर related information है बचे हमेशा इस बात पर concentrate रहते हैं कि cut off कितना गया cut off कितना गया तो एक important एक point हुआ आप सारे students के लिए आप जरूर जिध्यान रखते हैं कि cut off कितना जाता है तो हम लोग इसकी information यहां पर आपको share कर रहे है 80 plus questions का मतलब है कि आपको 80 plus questions करने नहीं है 80 plus questions आपके सही होने चाहिए उनकी marking बनने चाहिए last में एक statement लिखाया उसका एक मतलब है सीधा सा कि जामिया जब भी candidate की list निकालती है तो एक बार में नहीं निकालती है 3 या 4 list निकलती है वो depend on the counselling जब आप counselling time पर attain कर रहे होंगे उस time पर वो कितनी list निकालेंगे तो आपको wait करना पड़ता है तो 80 plus target जो रखा गया वो first list के according रखा गया कि इतना आपको target रखना ही है अब बात करते हैं सबसे important key factor पर यहाँ पर slavus लिया गया है जो slavus जामिया release करता है मैंने उस slavus को यहाँ पर नहीं लेके उन सारे topics को include किया जो सबसे important है मैस में 15 topics को मैं अपने analysis के according ही मानता हूँ कि इन पर बहुत जाद आपको ध्यान देना है जामिया करता क्या है कि 50 questions मैस उठाता है तो वो एक order लेके चलता है हर topic में 2 या 3 तीन दो या 3 questions लेके चलता है और ज़रूरी नहीं कि वो सारे syllabus के सारे area को cover करे 50 questions जैसे ही bind up हुए वो bind कर देते हैं एक बात देख लेते हैं कि जो हमने topics लिखे हैं आप उनको note कर पाएं एक समय देते हैं एक order में में topic लिखें देखते हैं mathematics में algebra में sets, sequence series, quadratic, binomial, matrix and detainment, complex number algebra की topics को आपको ध्यान देना है थोड़ा समय ज़्यादा देना है उसके बाद vector technometry में technometry में बहुत सारे sections हैं बढ़ सबसे ज़्यादा आपको technometry ratios and identities पे ध्यान देना है बहुत सारे questions वो देते हैं उसके बाद हम लोग calculus में calculus में बहुत सारे topics हो सकते हैं बढ़ आपको limits, differentiation, integrations इन पे बहुत ज़्यान देना है बहुत सारे questions देते हैं उसके बाद आप अगर चाहें तो यहाँ note कर सकते हैं probability और connotations combination के एक-दू questions दाते हैं coordinate section में parabola, ellipse इस पे आपको ध्यान देना है बहुत ज़्यादा coordinate या बहुत ज़्यादा questions नहीं पूछते हैं लास्ट में टॉपिक है mappings mapping means function इसे related one one on two one one in two इस टाइप के जो questions होते हैं उस टाइप questions पूछते हैं अगर आप जामिया की त्यारी कर रहे हैं तो इन सारे topics को आपको अच्छे से करना है अच्छे से ध्यान देना है और एक और बात बताते चलें level जो level बात करते हैं questions का level क्या रहता है तो जामिया में time का बहुत importance है time बहुत कम देते हैं तो questions बहुत अरे deep में जाते हैं conceptual होते हैं तो इन सारे 15 topics को आप tricks wise, formula wise जो questions है आप उन questions को जरूर करें deep बाले questions जो time बहुत जा ले रहे हैं उन questions पे आप बाद में ध्यान दे सकते हैं पहले आप एक average level के और tricks based questions जरूर कर लें जैसा कि बता चुके हैं कि जामिया के syllabus तो बहुत बढ़ा है मगर यहाँ पे जो analysis आपको दे रहे हैं वो हमारे recording है तो आज हमारे recording ठीक recording है और recording है फिर computer reasoning और English में mainly जिन topics पे वो focus करते हैं उन topics को हम लोग बारी बारी से देख रहे हैं सबसे पहले reasoning के topic को हम लोग देखते हैं कौन कौन से topic को सबसे ज़्यादा focus करते हैं एक बात और बताते चलें सबसे ज़्यादा M.C.A के entrance में NIMSET को सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है जहां पर reasoning आती है तो आप reasoning के label को NIMSET से compare करते हैं यह सबसे बड़ी miss confusion है miss information है जब भी आप reasoning की path करें तो आप paper में जो paper पे आप focus करते हैं सबसे पहले उस paper के pattern को आप जानिए तो जामिया में भी reasoning आ रही है इसका मतलब यह नहीं है कि आप NIMSET की paper को reasoning का आधार मालने reasoning का pattern देखना हो तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप paper को देख लीजिए जो 2017-2018 का paper है वो बहुत सारी sites पे for example मावला classes की sites पे भी है तो आप paper के pattern को देख लें जिससे कि आपको unnecessary questions slavers पढ़ने की जरुरत नहीं होगी और आप focus होके उतने ही portion को अच्छे से पढ़ेंगे reasoning के बाद जानते हैं कि computer में किस portion पर बहुत ज़्यादा focus करते हैं वो भी एक important section है आएए देखते हैं कि computer में किन topics पर ज़्यादा focus करते हैं computer में computer fundamental example में web browser, input output devices, memory concept, database OS, basic से questions होते हैं आप basic fundamental की किताब लेंगे books की help लेंगे तो आपको questions वा मिल जाएंगे उनी type questions को आपको पढ़ना है उसके बाद binary conversion की अच्छे खासे questions आते हैं और logic aids तीन बातों पर फोकस करते हैं सारे 20 questions तीन बातों पर आधारित रहते हैं इन पर आपको ध्यान देना है सबसे लास में English को देखते हैं English के 10 questions आते हैं फिर भी आप इनाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह भी एक important section हो गया तीन बातों पर ध्यान देते हैं error detection कहने का मतलब spell checking या कहीं सा error आती है English में उस type questions को आप देख लें antonyms, synonyms, one word, substitutions इन तीनों बातों पर आपको ध्यान देना है questions कैसे आते हैं देख लें और उससे मिलते जुलते materials को आप पढ़ें timing भी एक important factor है उसको जरूर ध्यान दे यहाँ पर timing two hours that means one twenty minutes आपके पास होते हैं 100 questions करने हैं इसका यह मतलब है कि सारे questions बहुत ही speed में और fluently आपको करने speed accuracy दोनों बात को ध्यान देना है जामिया में दोनों बात बहुत matter करती है तो आप जब भी exam दे इन बातों को ध्यान में रखें कोई भी information आपको चाहिए हो आपको नहीं मिल पा रही है तो एक यहाँ पे link दिया है Maula Classes की official sites है www.maulaclasses.in www.maulaclasses.in आप यहाँ पे जाके जामिया से related या MCA की कोई भी information आपको print out में आपको readable form में चाहिए हो बाकी Maula Classes के channel आपको वीडियो के माददम से आपको visuality से हमारी information और हमारे से related बहुत सारे faculties यहाँ पर information अप्लोड करती रहती है आप यहाँ से भी information ले सकते हैं हमारे साथ जोड़े रहिए एक और last में हम लोग जब conclude कर रहे हैं जामिया के बारे में तो एक information और आपको दे देते हैं पिछली बार वाला वीडियो अप्लोड किया गया था तो बहुत सारे questions से वहाँ पर question arise किया था कि Hindu या non-Muslim student है वो उनको form भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए इस टाइब की issues वहाँ पर उठाएते तो मेरी नजर में ऐसा कोई भी वहाँ पर issues नहीं है आप religions related चीजों को वहाँ पर बिल्कुल भी जोड़े नहीं जामिया एक central university है और एक अच्छा माहूल है अच्छा environment है वहाँ के teachers कोई भी possibility नहीं करते हैं तो आप आराम से इतना से form भर सकते हैं एक अच्छा options है जिनके पास 60% नहीं है last में सबसे ज़्यादा important बात जिनके पास 60% नहीं है निमसेट नहीं है उनके लिए जामिया एक अच्छी universities है एक अच्छी university में count होती है fees के मामले में देखा जाए डैली region में देखा जाए faculty के मामले देखा जाए पढ़ाई के मामले देखा जाए religion को आप उससे मत जोड़िए जामिया एक best option है आपके लिए जितने भी student हमारे पढ़ रहे है बहुत इतना से अच्छे तरीके से पढ़ रहे है और placement भी बहुत अच्छा हो रहा है तो एक अच्छी university एक अच्छा option बना के रखिए निमसेट के अगर है भी तब भी अच्छा option बना के रखिए उन सारे बच्चों को एक प्यारा सा संदेश और प्यारा सा मैसे मैं देना चाहूंगा जो बच्चे regular मावला क्लासिस की इन वीडियो को देखते हैं इससे हमारा भी motivation मुझे भी एक energy मिलती है positive energy मिलती है अभी तक का सफर बहुत अच्छा रहा अभी तक जो information में share की वो जामिया से related थी आपको कैसा लगा आप जरूर शेयर करें एक बात मैंने मैसूस की जो पहला वाला वीडियो था थोड़ा सा गरबड हुआ वो मेरी या मावला क्लासिस की जिसकी भी responsibility हो हम बिलकुल लेने के लिए तयार है और एक message आपने जो मुझे कर्मे किया है जो ऐसास दिलाया है जिस तरीके से वहाँ पर information को correct करवाया है उससे मुझे बहुत ही आप से जुडाओ पहले से था बड़ अब एक strong bonding मैं feel कर रहा हूँ और जिस तरीके से यहाँ पर one to one students को मैं care करता हूँ उस तरीके से मैं बता रहा हूँ कि आप कोई वारे में भी उसी तरीके से आपका ख्यार लखूंगा जो भी आपकी demand होगी आप रखिए openly रखिए मैं courses कर रहा हूँ बहुत सारे students है test series के लिए online material के बोला है तो मेरा response नहीं आया wait करिए एक अच्छे मजबूत इरादों के साथ हम लोग आएंगे और पूरी last तक आपको ले जाएंगे आप विल्कुल चिंता न करें मावला क्लासिस आपके साथ है हर कदम पे साथ है और हम लोग last तक अच्छे से सफर ताय करेंगे यह हमारा बादा है मावला क्लासिस का बादा इसी के साथ मैसेज यहीं तक धन्यवाद आगे मिलते हैं लोग